मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं Carrer Mitra के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों यहाँ पर हम Geography के जो क्वेश्चंस कवर अप कर रहे हैं उसी क्रम में आगे बढ़ेंगे। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। अभी जो आपका एग्जाम होना है समीक्षा अधिकारी का, पॉसिबिलिटी है कि अगले तीन से चार महीने में एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा। सो उसके लिए ज़रूरी यह है कि जो सारी चीज़ें करंट में रही हैं Static Subject से रिलेटेड वो आपकी कवर अप हों। इसके अलावा जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो भी आपके कवर अप हों। तो हमारी कोशिश यहाँ पर यही है इस सीरीज़ में कि प्रीवियस ईयर के साथ साथ जो अभी न्यूज़ में चला है पिछले दो साल तक, उस सबको भी हम लोग कवर अप करें। ये सब्जेक्ट वाइज चलेगा। जैसे हम Geography की बात करें तो Geography में जैसे अभी आप ये क्वेश्चन जो देख रहे हो जिसमें आपका आंसर जो आएगा वो बुर्जिल दर्रा आएगा, बुर्जिल पास। तो ये सारी चीज़ें जो पहले भी पूछी जा चुकी हैं, अभी जो न्यूज़ में रही हैं उनको भी कवर अप कर लें तो एक आपका आ, मतलब कही जाए तो पूरी तरीके से आप तैयार हो जाएंगे एग्जामिनेशन के लिए। आपको जस्ट इतना सा करना है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है, डेली बेसिस पर जो वीडियोज़ हैं इनको देखना है और जो हमारा Telegram Channel है उसको ज़रूर ज्वाइन करिए। वहाँ पर डेली बेसिस पर क्विज़ करवाई जा रही है, उस क्विज़ में ज़रूर पार्टिसिपेट करिए। उसका लिंक मैंने इस वीडियो के मैसेज सेंटर में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक है। ठीक है, सो आइए शुरू करते हैं। अब देखिए पहला यहाँ पर जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा दर्रा है जो श्रीनगर को गिलगिट से जोड़ता है। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा, बुर्जिल दर्रा। चलिए ये तो बात हो गई हमारी इस क्वेश्चन के आंसर की, बट कई बार एग्जामिनेशन में आपसे क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के पूछा जाता है। जैसे ये आप ये देख रहे हो, ये हमारा एक बार सही से देख लेते हैं यहाँ पर, ये आपका जम्मू कश्मीर वाला मैप है पूरा। ठीक है, अब कौन कौन से पासेज हैं, कई बार होता है आपसे पूछा जाता है कि ईस्ट टू वेस्ट इनको आप अरेंज करिए, वेस्ट टू ईस्ट करिए, नॉर्थ टू साउथ या फिर साउथ टू नॉर्थ, इस तरीके से। सो आपको एग्जैक्टली इनकी लोकेशन पता होनी चाहिए जो भी इंपॉर्टेंट पासेज हैं। सो अगर हम बात करें खारदुंगला की, तो खारदुंगला आपका इधर साइड में पड़ता है। ठीक है, बुर्जिल की बात करें तो बुर्जिल की लोकेशन यहाँ पर है, जोजिला की बात करें जोजिला यहाँ पर है। इसके बाद अब पीर पांजाल पास की बात करें तो यहाँ पर लोकेशन है, बनिहाल की बात करें तो यहाँ पर है। अब क्वेश्चन किस तरीके से आ सकता है, आपसे इस तरीके से पूछा जा सकता है कि ये आपसे पूछ लें कि खारदुंगला, बुर्जिल, जोजिला और बनिहाल, ये चार दर्रे दे दें और आपसे कहें कि इनको जो है आप नॉर्थ से साउथ में अरेंज करिए। जब नॉर्थ से साउथ में अरेंज करेंगे तो जैसा आप यहाँ पर मैप में देख रहे हो, सबसे ऊपर क्या आएगा आपका, खारदुंगला आएगा। खारदुंगला के बाद आएगा आपका बुर्जिल, मतलब नॉर्थ से साउथ जा रहे हैं, ऊपर से नीचे। ठीक है, इसके बाद आएगा आपका जोजिला और उसके बाद आएगा बनिहाल। तो आपको ये लोकेशन एग्जैक्टली पता होनी चाहिए। हो सकता है आपसे ऐसे पूछ ले कि बनिहाल दर्रा जम्मू कश्मीर राज्य में किस साइड में है, ईस्टर्न साइड में है, वेस्टर्न साइड में, इस तरीके से। तो यहाँ पर बड़ा ज़रूरी है कि क्वेश्चन देखते देखते हम ये सारी चीज़ें भी यहाँ पर कवर अप करते हुए चले। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्न में से किसमें हिमालय की चौड़ाई सर्वाधिक है। तो हिमालय की चौड़ाई की बात करें तो ये आपका पंजाब हिमालय जो है यहाँ पर इसकी चौड़ाई सबसे ज़्यादा है। अगर हम रीजनल डिवीजन की बात करें हिमालय की, तो जैसा आप अपनी स्क्रीन पे यहाँ पर देख रहे हो ये रीजनल डिवीजन है। सबसे इधर साइड में आपका यहाँ पर क्या समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2023 की तैयारी के लिए आप Carrer Mitra के इन इनिशिएटिव को ज्वाइन कर सकते हैं। पहला हमारा टेलीग्राम फ्री इनिशिएटिव है जिसमें आपको प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस कवर अप करवाए जाएंगे। दूसरा है टेलीग्राम पेड ग्रुप, इसमें आपको करंट अफेयर्स, उसके अलावा जो Static Subject हैं जो कि करंट न्यूज़ में रहे हैं वो सारे टॉपिक्स Static Subjects के वो यहाँ पर कवर अप होंगे। और तीसरा हमारा जो 10 Frull Length Test series है जिसमें आपको 10 टेस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे, बाइलिंगुअल रहेंगे, हिंदी इंग्लिश, तो किसी भी मीडियम से आप हो इट डजेंट मैटर, आपको दोनों ही उसमें सुविधा ये मिलेगी। इसमें आपको टोटल 2000 क्वेश्चंस मिलेंगे जैसा आपका सिलेबस है, जिसमें 140 क्वेश्चंस जीएस के और 60 क्वेश्चंस हिंदी के। इस तरीके से आपको 10 टेस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे, हर हफ्ते एक टेस्ट प्रोवाइड किया जाएगा और ये कंप्लीट मतलब पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ में होगा, पर्टिकुलर वो topic in depth cover up हो जाएगा। उसके अलावा कहीं आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर आप तैयारी करना चाहते हैं, अगर अभी भी और आपकी तैयारी अभी तक बिल्कुल नहीं हुई है, आपको लगता है कि आप नहीं निकाल सकते, तो आप हमारे इस इनिशिएटिव को ज्वाइन कर लो। पहला जो टेलीग्राम फ्री इनिशिएटिव है इसको तो आप कर ही सकते हो, इसमें तो कोई आपको प्रॉब्लम होनी ही नहीं चाहिए, तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें कुछ भी आपको पे नहीं करना है। टेलीग्राम पेड ग्रुप की बात करें, अभी इसका निन्यानवे रुपये फीस है। 10 तारीख के बाद, 10 सितंबर के बाद इसकी फीस वन फोर्टी नाइन रुपीज़ हो जाएगी, तो जल्दी करिए, अभी इसको ज्वाइन करिए। तीसरा जो हमारा 10 Frull Length Test series ये है टेस्ट का, तो इसमें आपको अभी जो पेमेंट करना रहेगा ये आठ सौ निन्यानवे रुपये रहेगा। इसके बाद इसकी फ़ीस अभी और बढ़ेगी, क्योंकि ये जो अगर आप एक बार टेस्ट देखोगे then you will get to know कि कितना इंपॉर्टेंट है और क्यों इसकी फ़ीस जो है 899 है, यानी कि आठ सौ निन्यानवे रुपीज़ है। ठीक है, सो जल्दी करिए और इसको ज्वाइन करने के लिए आप जो नंबर्स दिए हुए हैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में उस पर कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, टेलीग्राम कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आपको नंबर दिखा दे रहा हूँ nine zero two seven two eight one three seven six, इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं मुझसे। इसके अलावा six three nine five six four double nine zero one, इन दोनों में से किसी भी नंबर पर टेलीग्राम, व्हाट्सएप और कॉल के थ्रू आप संपर्क कर सकते हैं। पंजाब हिमालय, उसके बाद कुमाऊं हिमालय, उसके बाद आता है आपका नेपाल हिमालय और सबसे ईस्टर्न साइड में हमारा आ जाता है असम हिमालय। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा युग्म जो है वो गलत है। सो, इसमें जो पेयर दे रखे हैं, सबसे पहले हम बात किसकी करें, बनिहाल दर्रे की। तो बनिहाल दर्रा ये आपका श्रीनगर को जम्मू से जोड़ता है। बड़ा लाचा दर्रे की बात करें, मनाली को लेह से जोड़ता है। बोमडिला की बात करें, अरुणाचल प्रदेश को लद्दाख से जोड़ता है। ये तीनों यहाँ पर करेक्ट हैं।
बट जब हम बुर्जिल दर्रे की बात करते हैं तो अभी हमने ऊपर मैप में देखा था कि बुर्जिल दर्रे की लोकेशन क्या है, क्या वो लद्दाख और तिब्बत की साइड में है। अगर इतना भर आपको पता है तभी आप इसको ईजिली सॉल्व कर पाएंगे। देखो यहाँ पर ये हमारा बुर्जिल दर्रा था, बुर्जिल पास। अब ऑब्वियसली बात है कि ये लद्दाख और तिब्बत की साइड में तो है नहीं, ये तो इधर वेस्टर्न साइड में है, ठीक है। इसका मतलब है ये यहाँ पर इनकरेक्ट है। तो मैप से आप कितनी जल्दी चीज़ों को सॉल्व कर सकते हो ये भी समझना बेहद ज़रूरी है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा हमारा डी, कि बुर्जिल दर्रा कश्मीर की जो अस्तोर घाटी है उसको लद्दाख के देव देवसाई जो मैदान है उससे जोड़ता है, ठीक है। मतलब तिब्बत से दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं, क्योंकि उस साइड में है ही नहीं है। इसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। इसीलिए मैंने यहाँ पर मैप भी इंक्लूड करा है ताकि चीज़ों को ना सिर्फ आप यहाँ पर क्वेश्चन आंसर को समझो बल्कि इन चीज़ों को आप याद भी रख पाओ आगे के लिए। अगला जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा सर्वाधिक ऊंचा वाहन चलाने योग्य दर्रा है। अब ये कौन सा है आपका खारदुंगला पास है, जो कि सबसे हाइट पर है, जहां पर जो है मोटरेबल है, ये यहाँ पर मोटर चलाई जा सकती है। तो याद रखना है आपको खारदुंगला पास की, इसको भी अभी हमने ऊपर देखा हुआ है। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि कैलाश पर्वत निम्न में से किस क्षेत्र में लोकेटेड है। अब ये सिक्किम में है, तिब्बत में है, नेपाल में या फिर उत्तराखंड में। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा ऑप्शन बी, यानी कि तिब्बत। तिब्बत में लोकेटेड है। अब तिब्बत में एग्जैक्टली कहाँ पर है ये देखो आप, ये जो आप देख रहे हो अपने स्क्रीन पर, यहाँ से जस्ट अ सेकेंड, यहाँ से मतलब ये इंडिया से हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है, और उसके बाद ये चलते हुए जाते हुए और नेपाल से होते हुए ये यहाँ पर आपका लेक मानसरोवर पड़ेगी। लेक मानसरोवर के बाद यहाँ पर ऊपर पड़ेगा ये माउंट कैलाश, और ये चाइना के द्वारा ऑक्यूपाइड करा हुआ जो तिब्बत वाला एरिया है वहाँ पर ये लोकेटेड है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इसमें वर्ल्ड लेक की बात हुई है। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है ये। अब यहाँ पर आज के बाद आप शायद ही भूल पाओ कि ये क्या कुछ है, ठीक है। चलो यहाँ पर क्वेश्चन क्या है कि उत्तरी अमेरिका में नियाग्रा जलप्रपात जो है वो किन दो झीलों के बीच लोकेटेड है। हम किसकी बात कर रहे हैं, नियाग्रा वाटरफॉल्स की बात कर रहे हैं। तो ये आपका ओंटेरियो झील और इरी झील, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। अब देखो यहाँ पर मैप में बहुत अच्छे से आपको क्लियर होगा। ये देखो यहाँ पर ये पड़ गया आपका ओंटेरियो जो कि आपका कनाडा वाला लोकेशन है, और ये आ गया आपका न्यूयॉर्क जो कि आपका यूएस में, ठीक है। तो इनके दोनों के बीच में आपका ये नागरा फॉल्स जो है ये पड़ता है, ये आपको याद रखना है। कौन कौन सी वो है आपकी लेक्स, तो लेक ओंटेरियो और नीचे पड़ती है आपकी लेक इरी, ठीक है, इनके बीच में है। अब इसके संबंध में कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट ज़रूर कवर अप कर लें। देखिए यहाँ पर इंग्लिश में, बट मैं आपको हिंदी में समझाता हुआ चलूँगा, तो ऐसा सच कोई आपको दिक्कत होने वाली नहीं है।
अब ये पॉइंट क्यों इंपॉर्टेंट है? सबसे पहली चीज़ जो नागरा फॉल्स के या फिर नियाग्रा फॉल्स के बारे में पूछा जाता है कि ये जो है कौन कौन सी आ, मतलब दो लेक्स के बीच में है, तो वो अभी हमने देखा कि ओंटेरियो और जो आपका इरी लेक है उसके बीच में है। आपसे पूछ लिया जाए कि कनाडा का कौन सा प्रांत है जो इससे अटैच्ड है और यूएस का कौन सा है, तो कनाडा का आपका ओंटेरियो है और यूएस की बात करें तो न्यूयॉर्क है। इसके अलावा आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी रिवर का पानी इसके अंदर आ रहा है, ठीक है। तो ये जो नागरा फॉल्स है ये कहाँ पर है आपका? नागरा रिवर जो है उसके नॉर्थ ईस्टर्न साइड में है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा the fall are in two principal part separated by Goat Island. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गोट आइलैंड। आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है कि इसमें से किसका रिलेशन जो है वो गोट आइलैंड से या फिर गोट आइलैंड कहाँ पर लोकेटेड है, इस तरीके से पूछा जा सकता है। तो आपको याद रखना है कि ये जो नागरा फॉल है ये दो अलग अलग पार्ट में सेपरेट हो रहा है, उनके बीच में जो है वो पड़ता है आपका Goat Island. This is very important, ज़रूर याद रखिएगा। अब अगर नागरा फॉल्स के अंदर से कोई क्वेश्चन टफ बन सकता है तो ये गोट आइलैंड से रिलेटेड ही बनेगा। अब इसमें जो लार्जर डिवीजन है वो आपका कहाँ पर आता है? कैनेडियन साइड में आता है, ठीक है, कैनेडियन बैंक में। और जिसको मतलब वहाँ पर जो उसका नाम है वो क्या कहलाता है आपका? हॉर्स शू फॉल। ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और जो अमेरिकन साइड है वो मतलब अमेरिकन फॉल्स वाला है, वो अमेरिका की साइड में पड़ता है। बट यहाँ पर याद रखना है कि कैनेडियन साइड में जो है उसको क्या बोलते हैं? हॉर्स शू फॉल्स बोलते हैं। गोट आइलैंड से सेपरेट हो रहा है ये आपका नियाग्रा फॉल्स। इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की दूसरी सबसे गहरी तथा सबसे लंबी झील है। सो मुझे लगता है कि आप सबको पता होगा आंसर क्या है आपका, टांगानिका। जो सबसे गहरी झील है वो रशिया की है, दैट इज लेक बैकाल। अब यहाँ पर एक बार इसकी लोकेशन देखना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि अक्सर अब एग्जामिनेशन में जो आता है वो नॉर्थ से साउथ या फिर साउथ से नॉर्थ, इनको अरेंज करने के लिए आता है लेक्स को। तो ये यहाँ पर आपकी लेक टांगानिका है, ठीक है। इसके ऊपर आपकी पड़ती है लेक कीव और उसके ऊपर आपकी लेक एडवर्ड, और नीचे जो है आपका एक लेक और है, वो है आपकी लेक मालावी, ठीक है। तो ये इनका आप सीक्वेंस याद रखिएगा, नॉर्थ से साउथ जब हम बात कर रहे हैं, नॉर्थ से साउथ, तो सबसे पहले कौन सी पड़ेगी? लेक एडवर्ड पड़ेगी, उसके बाद लेक क्यू पड़ेगी, उसके बाद लेक टांगानिका पड़ेगी और उसके बाद पड़ेगी आपकी लेक मालावी। इसके अलावा लेक विक्टोरिया यहाँ पर है। अब ये जो है तीन उससे देशों से घिरी हुई है, जिसको आप के यू टी कुट के नाम से उसको आप याद रख सकते हैं। इसमें कुट का मतलब क्या हो गया? केन्या, युगांडा, और टी का मतलब हो गया तंजानिया, ठीक है। इस तरीके से इसको आप याद रख सकते हो। बाकी अभी हम लेक टांगानिका की बात करें तो उसको आगे देखते हुए चलते हैं। अब ये जो टांगानिका लेक है इससे रिलेटेड और क्या कुछ पूछा जा सकता है। 2023 में ये करंट न्यूज़ में रहा है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात यह कि ये, ये आपका अफ्रीका की सेकंड लार्जेस्ट लेक है, ठीक है। और कहाँ पड़ती है आपकी? ईस्टर्न साइड में पड़ती है, तो अभी हमने देख लिया। इसके अलावा it is the longest fresh water lake in the world and the second deepest after Lake Baikal which is in Russia. So Russia में जो लेक बैकाल है उसके बाद दुनिया की दूसरी सबसे जो लंबी मतलब सबसे गहरी जो फ्रेश वाटर लेक है ये, ठीक है। और लॉन्गेस्ट फ्रेश वाटर लेक है वर्ल्ड की, ये भी चीज़ यहाँ पर याद रखनी है। इसके बाद the lake is shared among four countries. कौन कौन सी? एक है आपकी बुरुंडी, दूसरी है आपकी डीआरसी यानी कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, उसके बाद तंजानिया और इसके बाद जाम्बिया। तो ये चार देशों से घिरी हुई है लेक टांगानिका, ये ज़रूर याद रखना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, the largest rivers discharging into the lake. अब ये कौन कौन सी रिवर्स हैं जिसका पानी जो है इस लेक में आता है? ये, ये एक रिवर है आपकी मालागारसी, दूसरी है रुजीवी, इसके अलावा कालाम्बो, ये तीन रिवर हैं जिनका पानी जो है इसके अंदर आता है। अब इस लेक से जो पानी है वो कहाँ जाता है, कौन सी रिवर में? तो वो है आपकी लुकुगु, ये लुकुगा, ठीक है, लुकुगा रिवर, इसके अंदर जो है पानी यहाँ से निकल के जाता है, ठीक है। और ये जो रिवर है फाइनली किसके अंदर जाती है आपकी? लुलाबा रिवर, ठीक है। तो ये मतलब नाम थोड़े से टिपिकल है, बट इनको एज इट इज़ याद रखिएगा क्योंकि ये न्यूज़ में रही है, तो जितनी चीज़ें अब इस लेक से रिलेटेड पूछी जा सकती है वो सब कुछ हमने यहाँ पर कवर अप करा है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इसमें पूछा गया है कि इनमें से कौन सी एक ऐसी है जो कि आपकी ग्रेट लेक्स का हिस्सा नहीं है। अब ये बियर है, सुपीरियर है, हॉरोन है, मिशिगन है, तो ऑब्वियस सी बात है आंसर क्या होगा, ए, यानी कि लेक बियर। अब एक बार इसको ध्यान से यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए ये जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हो सबसे ऊपर पड़ती है आपकी लेक सुपीरियर। लेक सुपीरियर से पानी जो है वो यहाँ पर आता है, इसमें लेक हॉरन में, मिशिगन में, ठीक है, इन सब में पानी आता है। और फाइनली ये पानी इन जो लेक्स हैं इनसे निकलता हुआ कहाँ पर जाता है आपका, जो अटलांटिक ओशन है उसके अंदर, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम लेक सुपीरियर की बात करें तो लेक सुपीरियर वो लेक है जिसमें आ, मतलब दुनिया का सबसे ज़्यादा जो फ्रेश वाटर है वो इसी के अंदर है, ठीक है। ये ज़रूर याद रखना है आपको, बेहद इंपॉर्टेंट है और पूछा जाता है सेवरल टाइम्स। अब एक एक करके यहाँ पर सारे पॉइंट देखते हैं। सबसे पहली बात यह है कि जो कनाडा का ओंटेरियो है, ठीक है, ओंटेरियो प्रोविंस है वो, और आठ यूएस के स्टेट हैं जिसमें आपके इलिनॉइस है, इंडियाना है, मिशिगन है, मिनमाता है या सॉरी मिनीसोटा है, न्यूयॉर्क है, ओहियो है, पेंसिल्वेनिया है और विस्कॉन्सिन है। ये आठ यूएस के स्टेट हैं जो कि इन ग्रेट लेक्स से अपना जो मतलब सीमा साझा करते हैं। और जो कनाडा वाला साइड है वो आपका ओंटेरियो है जो कि इससे सीमा साझा करता है। Water in the Great Lakes flows from Lake Superior. Lake Superior से पानी जो है वो लेक हॉरन में जाता है, लेक मिशिगन में जाता है, लेक इरी में और लेक ओंटेरियो में। और उसके बाद फाइनली जो अटलांटिक ओशियन में वो उसमें पानी जाता है किसके थ्रू? सेंट लॉरेंस रिवर के थ्रू। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सेंट लॉरेंस रिवर को ज़रूर याद रखिएगा कि फाइनली जो पानी है इन ग्रेट लेक्स का वो सेंट लॉरेंस रिवर से होता हुआ किसमें जाता है? अटलांटिक ओशियन में। इसके बाद लेक सुपीरियर की बात करें तो ये दुनिया की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है। The Great Lakes of North America are a group of five fresh water lakes that straddle the boundary between the United States and Canada. तो इसको अभी हम देख ही चुके हैं कि दुनिया का जो मतलब बहुत बड़ी मात्रा में जो पानी है, तकरीबन शायद 21% के आसपास फ्रेश वाटर है सरफेस वाला, वो इनके अंदर है, ठीक है। चलो इसके बाद अब जो है काफ़ी कुछ हो गया इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर पूछा गया है आपसे संयुक्त राज्य अमेरिका की वृहत झीलों का जो पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम है वो क्या है। अब देखो, अगर आपने ये वाले मैप को ध्यान से देखा है तो उसके बाद आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। हम पूर्व से पश्चिम यानी कि ईस्ट से वेस्ट हमको जाना है, तो सबसे पहले क्या पड़ेगा आपका? लेक ओंटेरियो पड़ेगा, ओंटेरियो के बाद लेक इरी पड़ेगा, लेक इरी के बाद लेक हॉरन पड़ेगा, देन लेक मिशिगन पड़ेगा और उसके बाद लेक सुपीरियर पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे ईस्टर्न साइड में कौन सी है? ओंटेरियो। सबसे वेस्टर्न साइड में कौन सी है आपकी? Lake Superior. इन बिटवीन आपका इरी है, हॉरन है और मिशिगन है, ठीक है। तो ई एम एच ये बीच में इस तरीके से आप याद रख सकते हो। अदरवाइज अगर आपने दो चार बार इस वीडियो को देख लिया तो आप इजीली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। तो अभी हमने देखा है कि सबसे ईस्टर्न साइड में कौन सा है आपका? ओंटेरियो। हमें पूर्व से ही चलना है तो सबसे ईस्टर्न साइड में कौन सा है? ओंटेरियो, ठीक है। तो सही आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और ये आज के सेशन का आखिरी क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित झीलों में से कौन सी पूर्णतः यूएस में लोकेटेड है। अब ये मिशिगन झील है, हॉरुन है, सुपीरियर है या फिर इरी है। तो जैसा मैंने आपको बोला है कि अगर आपने इस मैप को ध्यान से देखा है तो इन क्वेश्चंस के आंसर आप इजीली दे सकते हो। अभी देखो अगर आप, तो ये आपका जो पार्ट है वो किसका है? कनाडा वाला, ठीक है। तो लेक सुपीरियर उसके साथ में अपना बॉर्डर शेयर कर रही है, ठीक है, ओंटेरियो के साथ में, ये ओंटेरियो प्रांत है ना कनाडा का, ठीक है, तो इसके साथ में बॉर्डर शेयर कर रही है। इसके अलावा लेक हॉरुन की बात करें तो ये भी कर रही है, but Lake Michigan is not touching borders with Ontario, ठीक है। इधर देखें लेक इरी भी शेयर कर रही है, लेक ओंटेरियो भी शेयर कर रही है, लेक लेकिन लेक मिशिगन जो है ये शेयर नहीं कर रही है। सो यही है जो कि आपकी यूएस में लोकेटेड है, ठीक है, पूरी तरीके से। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर? लेक मिशिगन।
देखो याद तो रखना ही रखना है, बट अगर आप मैप के थ्रू चीज़ों को देखते हुए चलोगे Geography में तो लॉन्ग टर्म तक याद रख पाओगे और क्वेश्चन आपको परेशान नहीं करेंगे एग्जामिनेशन में, ठीक है। सो इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना और Telegram Channel को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.